Hello everyone, welcome to OnlyIAS। स्वागत है आपका इस वीडियो में जहां हम बात करेंगे इस पूरे हफ्ते के प्लेसेस इन न्यूज़ के बारे में। तो आज जो टॉपिक्स हम डिस्कस करेंगे ज़रा उसका एक ब्रॉड फ्रेमवर्क देखते हैं। अगर मैं आपसे पूछूं कि अंटार्कटिका कहाँ सिचुएटेड है तो आप क्या जवाब देंगे? क्या आपको आइडिया है या इधर है अंटार्कटिका या इस साइड अंटार्कटिका, किधर अंटार्कटिका? तो आज हम अंटार्कटिका के बारे में जानेंगे, इससे रिलेटेड कौन कौन सी एग्रीमेंट्स हुए हैं वो समझेंगे। प्लस यहाँ पर कहीं फिलीपींस है, क्या आप आइडेंटिफाई कर सकते हैं फिलीपींस यहाँ पर कहाँ पर लोकेटेड है? तो फिलीपींस न्यूज़ में है, क्यों? क्योंकि वो बेल्ट एंड रोड इनिशिएटिव जो चाइना का है उससे बाहर निकलने की कोशिश कर रहा है। क्या वजह है, क्या पॉलिटिक्स है? और यहाँ कहीं एक छोटा सी आइलैंड कंट्री है मालदीव्स, उसकी क्या कहानी है ये भी समझेंगे। तो आज के वीडियो में ये सब जानेंगे। चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। पहले एक तो क्वेश्चंस प्रैक्टिस करिए कि आप मुझे बताइए इनमें से कौन सी कंट्री अब्राहम अकॉर्ड्स का पार्ट थी। अब्राहम अकॉर्ड्स किनके किनके बीच हुआ था याद है आपको? क्या इसमें इसराइल रिलेटेड है कहीं से भी? तो कौन से देश थे जो अब्राहम अकॉर्ड्स का पार्ट थे और जिन्होंने एक बड़ा रोल प्ले किया था मिडिल ईस्ट में पॉलिटिक्स के बदलाव की शुरुआत की, लेकिन अब वहाँ कुछ दिक्कतें आ गई हैं। क्या दिक्कतें आ गई हैं इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। अगला टॉपिक मुझे बताइए इनमें से कौन सा जो डिक्लेरेशन या प्रोटोकॉल है ये एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन की बात करता है, मैड्रिड प्रोटोकॉल, जेसीपीओ या फिर बाकू डिक्लेरेशन, कौन सा है इसमें मुझे बताइए आप आंसर। और इसका आंसर आप इस वीडियो के अंत तक तो समझ ही जाएंगे, लेकिन उससे पहले आपके लिए एक अनाउंसमेंट। अगर आप यूपीएससी की प्रिपरेशन करना चाहते हैं और दिक्कत ये है कि कोर्सेज बहुत महंगे हैं, कहीं क्वालिटी की दिक्कत है और आप दिल्ली में नहीं हैं या फिर क्लासेस अटेंड नहीं कर सकते, तो इन सब का सॉल्यूशन हम आपके लिए लेके आए हैं हमारा ऑनलाइन फाउंडेशन कोर्स, जो दोनों इंग्लिश और Hindi इंग्लिश मिक्स दोनों में उपलब्ध है। जो इंग्लिश में है वो टाइटन बैच 2025 के लिए और Sankalp 3.0 - English वो भी 2025 के लिए। दोनों ही बैचेस में हाई क्वालिटी क्लासेस, पूरे सिलेबस को कवर कराया जाता है फ्रॉम टॉप टू पिनेकल, हर चीज़ आपको कवर कराई जाएगी at a very affordable price of just 10,999। तो अगर आप ज्वाइन करना चाहते हैं तो अभी कमेंट सेक्शन में पिंड होगा ये इसका लिंक, या फिर आप डिस्क्रिप्शन के लिंक से भी यहाँ जा सकते हैं। एक बहुत ही अच्छी पहल PW OnlyIAS की तरफ से उन स्टूडेंट्स के लिए जिनको दिक्कतें आती हैं प्रिपरेशन के लिए, जिन्हें हेल्प, गाइडेंस या एक शेड्यूलिंग या एक मदद चाहिए, और वो कर सकते हैं अफोर्डेबल प्राइसेस पे हमारे इन क्लासेस के द्वारा, के द्वारा। चलिए आगे अब डिस्कस करते हैं आज की न्यूज़ के बारे में। जो पहली इंपॉर्टेंट न्यूज़ है वो है बीआरआई के बारे में। चाइना का belt and road initiative BRI एक मेजर इनिशिएटिव जिसको अब 10 साल हो गए हैं। और ये इनिशिएटिव की खास बात यह था कि इसने पूरे के पूरे ग्लोबल वर्ल्ड में चाइना की पैठ बढ़ाने के पीछे बहुत बड़ा काम किया। जो चाइना दुनिया भर को कनेक्ट करना चाह रहा था अपने इस प्रोजेक्ट के थ्रू, उसमें एक बड़ा रोल था उसकी पावर का। कैसी पावर? उसकी पावर इकोनॉमिकल फाइनेंशियल, जिसके तहत उसने पूरी दुनिया को कनेक्ट करने की कोशिश की, सी वेज से भी और लैंड वेज से भी। मतलब बेल्ट एंड रोड, बेल्ट जो आपकी ऐसे ओशन वाले रूट है इन्हें ओशनिक बेल्ट कहते हैं, रोडवेज जैसे ग्वादर से काशगर, ये जैसे इंडिया के पीओके से गुजरता है ये एरिया, तो ये भी पार्ट है बीआरआई का। इसे कहते हैं CPEC, China Pakistan economic corridor.
फिर यहाँ प्लान इनका बेसिकली कुनमिंग से कलकत्ता जोड़ने का भी था, जो बाद में रुक गया, तो अभी ढाका तक का प्लान है, कुनमिंग टू कोलकाता। ऐसे कई सारे रूट हैं जो उन्होंने यूरोप से, अफ्रीका से, सेंट्रल एशिया से चाइना को जोड़ने के लिए बनाए हैं। इसके अब 10 साल पूरे हो गए हैं। हाल ही में इसकी 10वीं सालगिरह मनाई गई और उसका एक इंपॉर्टेंट कॉम्पोनेंट इस पूरे प्रोजेक्ट का है साउथ ईस्ट एशिया, ये रीजन, क्योंकि यहाँ पर है Strait of Malacca. Strait of Malacca से चाइना का मैक्सिमम जो एनर्जी सप्लाई है, जो उनकी रिक्वायरमेंट है, वो गुजरती है। इसलिए उनके लिए बहुत सेंसिटिव है स्ट्रेट ऑफ मलक्का, और वहाँ से गुजरने वाली चीज़ों को बचाने के लिए उन्होंने अलग अलग रूट्स बनाने स्टार्ट कर दिए। तो यहाँ के देश बहुत इंपॉर्टेंट है चाइना के लिए। उनमें से एक देश अब बीआरआई से बाहर हो रहा है, उस देश का नाम है फिलीपींस। फिलीपींस ने कहा है कि फिलीपींस अपने तीन इंपॉर्टेंट रेलवे प्रोजेक्ट्स जिनकी फंडिंग चाइना कर रहा था उन्हें कैंसिल कर रहा है, और चाइना को हटा के वो कोशिश कर रहा है कि वो प्रोजेक्ट अब या तो जर्मनी या जापान से उनको जो बेहतर ऑफर्स मिले हैं उनकी तरफ लेके जाए। ऐसा क्यों हुआ? क्योंकि फिलीपींस को लगातार लग रहा है कि जो इससे पहले प्रेसिडेंट थे दुतर्ते, इन्होंने लगातार चाइना के साथ एग्रीमेंट्स किए, जो एग्रीमेंट शायद उनकी सॉवरेनिटी को भी नुकसान पहुंचा सकते हैं। इससे पहले फिलीपींस का विवाद चाइना के साथ है, कहाँ पर? तो साउथ चाइना सी में। साउथ चाइना सी में ऑलरेडी फिलीपींस का विवाद है चाइना के साथ फिलीपींस का, और प्लस उनके साथ जो बीआरआई पे डिपेंडेंस बढ़ती जा रही थी उनसे उनको बहुत डर था कि शायद चाइना का दबदबा उनके ऊपर और बढ़ जाए। तो पहली लोकेशन ये समझिए फिलीपींस है कहाँ पर। जब आप साउथ ईस्ट एशिया में पैसिफिक ओशन को देखते हैं तो ऊपर आपको यहाँ फिलीपींस दिखाई देगा वियतनाम के जस्ट साइड में। हम इसको वर्ल्ड मैप में देखें तो आपको वियतनाम यहाँ कहाँ दिख रहा है? यहाँ दिख रहा है, ये तो जापान है, ठीक है। यहाँ आपको क्या दिख रहा है? ये लोकेशन, ये एरिया कौन सा है? इस मैप से देखने की कोशिश करिए कौन सा है ये। तो ये आपका फिलीपींस का इलाका यहाँ पर पड़ता है, ठीक है। गौर से देखिए फिलीपींस का इलाका ये ऊपर वाला यहाँ पर एक आइलैंड है बड़ा सा, और ये आपको लोकेट यहाँ मनीला वाला आइलैंड यही है, मनीला इनकी राजधानी है। तो असल में हुआ ये था कि पिछली दुतर्ते के रीजन में यहाँ पर जो दिक्कतें आ रही थी वो ये भी आ रही थी कि सिर्फ यही नहीं कि यहाँ पर चाइना का हस्तक्षेप बढ़ रहा था, बल्कि ट्रेडिशनली फिलीपींस काफ़ी क्लोज है अमेरिका के, यूएस से काफ़ी ज़्यादा क्लोजनेस है, लेकिन उसके बावजूद ये लगातार चाइना के करीब जा रहा था। चाइना ने कई सारे प्रोजेक्ट फंडिंग की बात की थी, लेकिन जो फंडिंग थी उनमें से कुछ मेजर फंडिंग प्रोजेक्ट्स अभी तक शुरू नहीं हो पाए थे, इसलिए फिलीपींस को लेकर, फिलीपींस इस बात को लेकर टेंशन में था। प्लस एक बहुत इंपॉर्टेंट लोकेशन ये है कि यहाँ पर आपका स्ट्रेट ऑफ मलक्का है, जहाँ से मैक्सिमम उनका जो प्रोजेक्ट और जो मूवमेंट ऑफ गुड्स है वो होता है, तो बहुत सेंसिटिव लोकेशन है वो चाइना के लिए। और इसीलिए लगातार हम जानते हैं कि वो कोशिश कर रहे हैं जितने रूट्स यहाँ पे अल्टरनेट बनाए जा सकें उसे बनाए। तो स्ट्रेट ऑफ मलक्का यहाँ पर है, ठीक है। इंडोनेशिया और मलेशिया, सिंगापुर के इधर बीच में से ये रास्ता निकलता है। तो इसीलिए यहाँ पर ना एक ब्रिज बनाने के बाद अब थाईलैंड भी कर रहा है, लैंड ब्रिज, जिसे कहते हैं इस्थमस ऑफ क्रा। यहाँ पर क्या लोकेशन है, इसे कहते हैं इस्थमस ऑफ क्रा।
सी सॉरी क्रा, ये जो जगह है ना इसे कहते हैं क्रा। और इस्थमस का मतलब क्या होता है? इस्थमस का मतलब होता है एक पतली सी ज़मीन की पट्टी जो जोड़ती है दो बड़ी लैंड बॉडीज़ को। एक, एक इमेज के थ्रू देखने की कोशिश करते हैं। देखिए ये है इस्थमस, ये जो इधर भी वाटर बॉडी, इधर भी ओशन है, और बीच में ये दो जगह, अगर ये ज़मीन पे यहाँ पे ब्रिज बना काट के हटा दिया जाए इस मिट्टी को तो ये फिर कनेक्टेड नहीं रहेंगे, तो इसे कहते हैं इस्थमस। ये ऐसा इस्थमस होता है, यानी बहुत समुद्र के बीच में दो ज़मीन के टुकड़े, बड़े बड़े आइलैंड्स या बड़े देश के भूभाग केवल एक पतली ज़मीन की पट्टी से जुड़े हुए हैं। ठीक ऐसा ही आपको दिखेगा यहाँ थाईलैंड में। ठीक है, ये जो रीजन दिख रहा है थाईलैंड में, यहाँ इसे वो यहाँ पर एक क्रा का रीजन है, यहाँ पर एक क्रा कनाल बनाने की बात होगी, नहर बनाएंगे जिसे स्ट्रेट ऑफ मलक्का जो चाइना का सरदर्द था, इसके बदले में चाइना के पास एक और रूट हो जाएगा यहाँ से गुजरने के लिए। लेकिन ये कभी बन नहीं पाया कनाल, क्योंकि कनाल बहुत महंगा था, एनवायरमेंटल कॉस्ट बहुत ज़्यादा थी। तो अब थाईलैंड ये चाह रहा है कि क्रा कनाल बनाने के बजाय क्रा के थ्रू एक लैंड ब्रिज बनाया जाए। तो लैंड ब्रिज जो होगा वहाँ पे दो पोर्ट, न्यू पेंग, न्यू रेनोंग पोर्ट और क्रमफोन पोर्ट, इन दोनों पोर्ट को रेलवे लाइन से जोड़ा जाएगा नब्बे किलोमीटर की। यानी आप एक पोर्ट यहाँ पर बनाएंगे, एक पोर्ट यहाँ पे बनाएंगे, शिप्स लेके यहाँ आएंगे और यहाँ से ईजिली अपना एक रेलवे लाइन पर या किसी भी रोड के थ्रू आप उसको दूसरे पोर्ट पे लेकर ईजिली पास करा के लेके चले गए टुवर्ड्स इंडिया, मिडल ईस्ट या अफ्रीका। तो ये जो सिंगापुर के पास से घूम के स्ट्रेट ऑफ मलक्का पार करना है, जो एक संकरा सा रास्ता, ये पार नहीं करना पड़ेगा। आप सीधा लेके आओ थाईलैंड, थाईलैंड से सीधा पार कराओ और सीधा लेके चले जाओ अंडमान सीज में। यानी ये जो रूट है अंडमान सी का थाईलैंड के पास, यहाँ अंडमान सी है और ये आपका थाई वाला हिस्सा जो क्रा, क्रा का लैंड ब्रिज है ये बनाकर इसको पार करने की कोशिश है। तो ये सब कोशिशें चाइना फंड कर रहा है। चाइना इस मेजर प्रोजेक्ट को अराउंड, ये लगभग लगभग चालीस बिलियन डॉलर का प्रोजेक्ट है और उम्मीद है थाईलैंड को कि इसको भी चाइना फंड करेगा। तो लगातार चाइना की फंडिंग इस रीजन में बढ़ रही थी, लेकिन फिलीपींस को ये लगा कि जो फिलीपींस फंडिंग जिस तरह की चाहता है वैसी उन्हें मिल नहीं रही और वो इसमें फंस सकते हैं। इसलिए रेलवे लाइन के प्रोजेक्ट जो वो डेवलप करना चाह रहे थे, उन्होंने कहा कि डेट ट्रैप में फंसने से अच्छा हम जापान या जर्मनी के से हेल्प ले लेंगे, और उन्होंने बीआरआई से अपना हाथ, इस प्रोजेक्ट से हाथ पीछे खींच लिया। तीन बड़े प्रोजेक्टों से फिलीपींस ने हाथ खींचा। तो फिलीपींस कहाँ है, थाईलैंड कहाँ है, आपने समझ लिया। फिलीपींस से बीआरआई से हाथ खींचा तीन प्रोजेक्ट, और उल्टा थाईलैंड क्या कर रहा है, थाईलैंड एक क्रा लैंड ब्रिज बनाने की बात कर रहा है। पहले क्रा कनाल की बात हो रही थी, क्रा कनाल बहुत महंगा बनी, नहर खोदने की बात हो रही थी। ये जो ब्रिज है इससे आप काट के इसको हटा दोगे तो कनाल बन जाएगी, नहर बन जाएगी, शिप सारे पार कर पाएंगे इसे। लेकिन वो बहुत एनवायरमेंटली डिवास्टेटिंग और बहुत इकोनॉमिकली अनवायबल था, इसलिए उन्होंने कहा कि नहीं, हम एक लैंड ब्रिज बना देंगे, एक रेलवे ब्रिज बना देंगे। आप पोर्ट सामान लेके यहाँ आओ, सीधा यहाँ से यहाँ सामान लेके जाओ, दूसरे शिप से इसको लेके चले जाओ, तो शिप दोनों जगह पोस्टेड रहेंगे, तो उससे एक लंबा रास्ता जो है ये कवर नहीं करना पड़ेगा gulf of strait of Malacca वाला। तो आप सीधा गल्फ ऑफ थाईलैंड को अंडमान सी से डायरेक्टली जोड़ दोगे। इंडिया के लिए सरदर्द, अगर चाइना ये प्रोजेक्ट करेगा तो यहाँ पास में ही इंडियन ओशियन है, पास में बे ऑफ बंगाल है, यहाँ अंडमान और निकोबार आइलैंड्स है, तो यहाँ पर अगर चाइनीज प्रेजेंस हुई तो वो लगातार इंडिया के ऊपर खतरा बनाए रखेगा। तो India has to look at these aspect कि क्रा लैंड ब्रिज अगर बनता भी है तो उससे इंडिया सतर्क रहे। दूसरी बात, जो फिलीपींस बाहर हटा है, इसके बाद एक चीज़ याद करिए, फिलीपींस के साथ भारत के संबंध कैसे हैं। फिलीपींस के साथ भारत के संबंध बहुत बेहतर हैं, क्योंकि भारत ने ब्रह्मोस भी जो बेचने की बात वो फिलीपींस से की है और फिलीपींस के साथ वो डील ऑलमोस्ट फाइनल भी हो गई है। इसके बाद लगातार इंडिया फिलीपींस के साथ संबंध बढ़ाने की बात करता है, क्योंकि अगर साउथ ईस्ट एशिया को अगर आप देखो तो ये जो पूरा रीजन है, यहाँ पर इस पूरे एरिया में जो आपको सीज करंट मिल रहा है, इंडिया इंडिया लगातार सतर्क इस बात को लेकर है कि चाइना जो है वो कई सारे अपने पोर्ट सिटी प्रोजेक्ट, कई सारे अपने जो बेसिस है वो डेवलप कर रहा है, जो इंडिया के लिए बहुत खतरनाक हो सकते हैं, इंडिया को घेरने की कोशिश जो वो कर रहे हैं। इसके लिए अगर हम देखें एक दो जो इंपॉर्टेंट नेवल बेसिस हैं, जैसे यहाँ देखिए, यहाँ कंबोडिया के पास एक रियाम नेवल बेस है थाईलैंड चाइना की, जो इंडिया के लिए बहुत खतरनाक है, जो इंडिया की सिक्योरिटी के लिए खतरा हो सकती है। यहाँ पर एक डीप सी पोर्ट कायोपियो में है जो थाईलैंड में है, फिर यहाँ हम्बनटोटा के पोर्ट पे कब्जा है, यहाँ ग्वादर के पोर्ट पे कब्जा है। तो अगर आप इसको मिलाओ तो आपको एक स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स दिखेंगे जो इंडिया को घेरने की कोशिश कर रहा है, और इससे इंडिया बहुत सतर्क है। तो इंडिया ने इसके बदले में एक और नेटवर्क बनाने की बात करी थी कि इंडिया आयरन कर्टन बना रहा था। यहाँ पर है चाबहार, तो चाबहार से होते हुए यहाँ पर अंडमान निकोबार की हमारी खुद की नेवल बेस है, इंडोनेशिया में सबांग पोर्ट है, फिर यहाँ से इंडोनेशिया में सिंगापुर में इंडिया की प्रेजेंस है। तो इस तरह इंडिया उल्टा एक आयरन कर्टेन और बना रहा है पीछे से उनको घेरने के लिए वियतनाम तक जाने वाला, ताकि इसे डबल हुक भी कहते हैं, यानी दो तरह के हुक जैसी सिचुएशन बन रही है, डबल हुक, एक हुक दो हुक, तो वो दो हुक बनाने की बात भी चल रही है। तो इस रीजन में अगर आप देखो तो पहले एक चाइना इंडिया को घेरने की कोशिश कर रहा है, फिर उसके बाद इंडिया अपने आप को प्रोटेक्ट करने के लिए एक आयरन कर्टेन या एक डबल हुक स्ट्रेटजी अपना रहा है कि यहाँ पर और नेवल बेसिस और मिलिट्री प्रेजेंस इंडिया की भी रहे। तो यहाँ ऑलरेडी आप देख रहे हो म्यांमार गया, कंबोडिया गया, श्रीलंका गया, पाकिस्तान गया, और इंडिया चाह रहा था कि फिलीपींस तो इंडिया के साथ इंडिया के रिश्ते संबंध सुधर रहे हैं, तो फिलीपींस का बीआरआई से हटना इंडिया के लिए एक अच्छी खबर मानी जा सकती है। ठीक है, तो इसलिए इंडिया के लिए बहुत रेलेवेंट है ये ये न्यूज़। तो हमने ये समझा कि चलो भाई क्यों बीआरआई के 10 साल होने के बाद फिलीपींस वहाँ से हट रहा है, क्योंकि उनको बेहतर प्रपोजल्स मिल रहे हैं, बेहतर ऑप्शंस मिल रहे हैं, किससे, जर्मनी जापान से, इसलिए वो हटने की कोशिश कर रहा है। ये लोकेशन कौन सी है, साउथ ईस्ट एशिया। इंडिया यहाँ क्या क्या कर रहा है, इंडिया ऑलरेडी, जैसे हमने थाईलैंड की बात करी तो यहाँ पर क्या बनने वाला है, लैंड ब्रिज, क्रा कनाल या क्रा लैंड ब्रिज की बात हो रही है, इसे क्रा कहते हैं, इस्थमस ऑफ क्रा। इस्थमस मतलब क्या होता है, एक पतली सी लैंड स्ट्रिप जो दो बहुत बड़े भूभागों को जोड़ती है, यहाँ पर बात हो रही है। लेकिन क्या इंडिया ने कोई रोड बनाया है, तो इंडिया म्यांमार थाईलैंड एक ट्राइलेटरल हाईवे इंडिया ऑलरेडी बना रहा है, जिसे आईएमटी कहते हैं, India Myanmar Thailand trilateral highway. India की कोशिश है कि इस थाईलैंड इस इस ट्राइलेटरल हाईवे को बढ़ा के वियतनाम तक ले जाया जाए भविष्य में, ये एक कंपोनेंट है। फिर इंडिया लगातार इस रीजन में जो आसियान कंट्रीज़ हैं, सारी की सारी जो छोटे मोटे आइलैंड्स हैं, ये सब association of South East Asian countries, ten countries हैं आसियान का पार्ट। इंडिया के साथ इंडिया इनका एफटीए है। आसियान में दस कंट्री कौन कौन सी है आप बता सकते हैं मुझे? आसियान में दस कंट्री याद करने का सिंपल तरीका है C L M V T. ये वो कंट्री है जो इंडिया के आसपास है, कंबोडिया, लाओस, म्यांमार, वियतनाम और थाईलैंड। कितनी हुई? पाँच, और पाँच और है। पाँच कौन कौन सी है? सिंगापुर, इंडोनेशिया, मलेशिया, और बताइए कौन से रीजन यहाँ पर हो सकता है? एक कंट्री जिसकी हम अभी बात कर रहे हैं वो इसके पीछे है क्या? फिलीपींस, ये भी इसका पार्ट है। और क्या बच गया बताइए? यहाँ कोई और कंट्री बच रही है? आपको लग रहा है कुछ बच रही है? तो बी जो ब्रूनी है ये भी इसका पार्ट है, ये रहा हमारा ब्रूनी। तो ये 10 कंट्रीज, 5 सी एल एम वी टी और सिम बी, ये 10 कंट्रीज आपकी पार्ट है किस चीज़ की? आसियान की। आसियान एक बहुत बड़ा ट्रेडिंग ब्लॉक है जिसके साथ इंडिया का एफ टी ए है, फ्री ट्रेड एग्रीमेंट, और इंडिया का एक मेजर ट्रेडिंग पार्टनर हमेशा आसियान रहता है। तो इंडिया आसियान के साथ कनेक्टिविटी भी बढ़ाना चाहता है, ट्रेड भी बढ़ाना चाहता है, और आसियान का पार्ट है मलेशिया, ये फिलीपींस, जिसके साथ अब चाइना के संबंध खराब हुए तो इंडिया इसको और डेवलप करना चाहेगा नेचुरली। तो मेरा मुद्दा यह है कि आप ये रीजन को जब पढ़ रहे हो तो क्या कंट्रीज आपको याद है या नहीं? आपको इस रीजन को पढ़ते टाइम याद रखना चाहिए कि इस रीजन में सबसे बड़ा ट्रेड ब्लॉक कौन सा है? आसियान। आसियान में कितने मेंबर्स हैं? 10। उन मेंबर्स के नाम क्या है? इंडिया के इस इंडिया के लिए इस रीजन, रीजन का स्ट्रेटेजिक रेलेवेंस क्या है? ठीक है, इंडिया का इस रीजन का इकोनॉमिक रेलेवेंस क्या है? तो देखो आसियान पता है हमें, association of South East Asian Nations, जिसमें 10 कंट्रीज कौन कौन सी है। यहाँ से चलो, मैंने बताया ना C L M V, Cambodia, Laos, Vietnam, Thailand, Myanmar. इसको मैं सी एल एम वी इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि सी एल एम वी वो कंट्रीज़ हैं, सी एल एम वी टी, जो थोड़ी इकोनॉमिकली कमज़ोर है। बाकी सारी कंट्रीज़ इकोनॉमिकली बहुत अच्छी हैं और इन कंट्रीज़ में बहुत कॉम्पिटिशन चल रहा है। Specifically Cambodia, Vietnam, Thailand, Laos और म्यांमार में इंडिया और चाइना के बीच में ज़्यादा ज़्यादा दोस्ती और ज़्यादा अपनी पकड़ बनाने का। ठीक है, तो सी एल एम वी टी 5 कंट्रीज़ हो गई। इसके बाद देखो सीधा यहाँ से यहाँ आते हैं मलेशिया, इंडोनेशिया, सिंगापुर, ठीक है, और आपका ये रहा आपका यहाँ पर फिलीपींस और ब्रूनी। आपकी हो गए कितने? 10 कंट्रीज हो गई। तो ये 10 कंट्रीज आपकी आसियान के पार्ट हैं, ये आपको याद रहेगा ऐसे, ठीक है। तो न्यू गिनी इसका पार्ट नहीं है, ठीक है, ऑस्ट्रेलिया इसका पार्ट नहीं है, ईस्ट तिमोर इसका पार्ट नहीं है, ये सब आपको याद रखना पड़ेगा कौन इसका पार्ट है कौन इसका पार्ट नहीं। नॉर्मली यहाँ साउथ ईस्ट एशिया की सारी कंट्रीज एक साथ हैं और इंडिया के साथ इनका एफ टी ए है। स्ट्रेटेजिक रेलेवेंस क्या है? स्ट्रेटेजिक रेलेवेंस ये है कि यहाँ पर स्ट्रेट ऑफ मलक्का है और इंडिया के आसपास सबांग पोर्ट डेवलप कर रहा है। सबांग पोर्ट, सिंगापुर के साथ भारत के संबंध यहाँ ज़्यादा इंपॉर्टेंट है क्योंकि यहाँ है स्ट्रेट ऑफ मलक्का, जो एक बहुत इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजिक पॉइंट है इंडिया के लिए चाइना के ऊपर दबाव बनाने के लिए। इसके अलावा इस रीजन में इंडिया के मेजर सिक्योरिटी या स्ट्रेटेजिक पार्टनर हैं वियतनाम, इंडोनेशिया, मलेशिया। मलेशिया और इंडोनेशिया के साथ, मलेशिया के साथ खासतौर पे कुछ विवाद रहा था रिसेंटली, लेकिन इनके साथ भी अच्छी पार्टनरशिप इंडिया की है। फिलीपींस एक स्ट्रॉन्ग स्ट्रेटेजिक सिक्योरिटी पार्टनर है इंडिया का। इस रीजन में यानी साउथ चाइना सी में चाइना पे दबाव बनाने के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है ये लोकेशन। प्लस इस रीजन में बहुत सारे एक्सक्लूसिव जो इकोनॉमिक जोन है जहाँ से सी का एक्सप्लोरेशन हो सकता है, वहाँ बहुत से रिसोर्सेज होने की संभावना है, इसलिए यहाँ पर इंडिया और एक्सप्लोरेशन करना चाहता है। तो ये इसलिए भी एरिया स्ट्रेटेजिकली बहुत रेलेवेंट है। और चाइना के खिलाफ पार्टनरशिप करने के लिए स्पेसिफिकली वियतनाम, फिलीपींस और इंडोनेशिया, जिनको इंडिया प्रोवाइड करना चाहता है, ब्रह्मोस मिसाइल्स बेचना भी चाहता है, इंडिया के डिफेंस के हिसाब से भी बहुत रेलेवेंट है। जब हम बात करें इकोनॉमिकली क्यों इंपॉर्टेंट है, तो याद रखिए मलेशिया और इंडोनेशिया ये दो ऐसी कंट्रीज़ हैं जिनके साथ इंडिया का स्पेशल रिलेशन है, क्योंकि ये लोग इंडिया को सर्वाधिक क्या बेचते हैं, इनकी इकोनॉमी का एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है क्या? ऑयल। कौन सा ऑयल? Palm oil. ये दो कंट्रीज इंडिया के मेजर पाम ऑयल एक्सपोर्ट करते थे इंडिया को, जिसके बीच में विवाद भी हुआ। इंडिया अब खुद के भी पाम ऑयल पे फोकस कर रहा है, लेकिन मलेशिया, इंडोनेशिया के साथ ट्रेड बढ़ाने की बहुत संभावनाएं हैं। फिलीपींस अगेन एक इंपॉर्टेंट पार्टनर हो सकता है। और इसी तरह इस रीजन में जो सिंगापुर ऑलरेडी इंडिया के साथ कई सारे पॉलिसी मेकिंग में जो डेवलपमेंट प्रोजेक्ट है वहाँ पर भी ऑपरेट कर रहा है इंडिया के साथ। इंडिया अपने फाइनेंशियल कैपिटल जो बिल्ड करना चाहता है, फाइनेंशियल सिटीज़ जो बिल्ड करना चाहता है, वहाँ सिंगापुर के मॉडल को इंडिया इम्यूलेट कर सकता है। कंबोडिया लाओस की हालत खुद खराब है। या देखिए लाओस पहले एक लैंडलॉक कंट्री है, Cambodia is not a landlock country, लेकिन Laos is a landlock country. और इसके साथ इंडिया कोशिश कर रहा है कि इसकी डिपेंडेंस चाइना के ऊपर कम हो। म्यांमार इंडिया के करीबी एक देश है, बाउंड्री जिसके साथ इंडिया की लगती है। इंडिया की सिक्योरिटी के हिसाब से, इंटरनल सिक्योरिटी के हिसाब से, बॉर्डर सिक्योरिटी के हिसाब से म्यांमार बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट कंट्री है। तो इस लोकेशन को आप अच्छे से देख लो, हर कंट्री को स्पेसिफिकली आपने थोड़ा बहुत जान लिया तो आपको चीज़ें याद रहेंगी। अच्छा वियतनाम है, वियतनाम के साथ चाइना का युद्ध हो चुका है, वियतनाम इंडिया का पुराना पार्टनर है, वियतनाम में बहुत सारी मैन्युफैक्चरिंग हो रही है, तो उस मॉडल को इंडिया रेप्लिकेट करना चाहेगा। ये इस एरिया का, इस कंट्री का इकोनॉमिक रेलेवेंस है और ये सब आसियान का पार्ट है। तो इसलिए इंडिया इनके साथ और ज़्यादा स्ट्रेंथ बढ़ाना चाहता है। चाहे रिवर कोऑपरेशन की बात करें तो मेकोंग गंगा कोऑपरेशन ऑलरेडी एक इंपॉर्टेंट प्लेटफॉर्म है। फिर आसियान में इंडिया इनके साथ है, पार्टनरशिप है इनकी, मतलब एफटीए इंडिया के साथ। तो इसलिए ये रीजन जो है इसको याद रखिए। जावा सी कहाँ पर है, स्टेट ऑफ मलक्का कहाँ पर है, बांदा सी कहाँ पर है, अंडमान सी कहाँ पर है, गल्फ ऑफ थाईलैंड कहाँ पर है, साउथ चाइना सी कहाँ पर है, फिलीपीन सी कहाँ पर है, और ये आपका अरफूरा सी और तिमोर सी। ज़्यादा सीज नहीं है, याद करने वाली बात है। अंडमान से आप चलोगे तो नॉर्मली नाम याद रह ही जाएंगे। तो ये इस एरिया का रेलेवेंस है। और फिलीपींस का पीछे हटना इससे, और ये क्रा कनाल की बात, क्रा ब्रिज की बात जो थाईलैंड में हो रही है, ये इंडिया की आंखें खोलने का समय आ चुका है। इंडिया को एक्टिव रहने की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। एक और इंपॉर्टेंट चीज़ जो इस बीच रिसेंटली हुई वो ये हुई कि इंडिया के बॉर्डर के पास एक रिफ्यूजी क्राइसिस चल रही है। कहाँ? अफगानिस्तान और पाकिस्तान में। पाकिस्तान से लगातार जो रिफ्यूजीज़ हैं अफगानिस्तान के, उनको वापस भेजा जा रहा है। और जो बाउंड्री है इंडिया पाकिस्तान अफगानिस्तान की, उसका नाम क्या है? ड्यूरंड लाइन। ठीक है, लगातार जो अफगानी रिफ्यूजीज़ हैं उनको भेजा जा रहा है। क्यों? क्योंकि पाकिस्तान का ऐसा कहना है कि हमारे ऊपर एक तो इकोनॉमिकल उनका दबाव बहुत ज़्यादा है, बहुत ज़्यादा इकोनॉमिक वेट बढ़ जाता है देश के ऊपर उनका ख्याल रखने में, plus they are a security nuisance. उनका मानना है कि टीटीपी, तहरीक तालिबान पाकिस्तान, एक जो मिलिटेंट ग्रुप है पाकिस्तान का, टेररिस्ट ग्रुप जिसको वो कहते हैं, जो लगातार उनके ऊपर हमला करता है, कई सारे बड़े बड़े ब्लास्ट किए टीटीपी ने, वो अफगान तालिबान का पार्ट है और उसको जो रिफ्यूजीज़ हैं शायद उसकी वजह से भी मदद मिलती है और हम उसको ट्रैक नहीं कर पा रहे, ये मुद्दा बता रहे हैं वो। इसीलिए टीटीपी और जो थ्रेट है इसको लेकर वो उनका कहना था कि हम चाहते हैं अब हम रिफ्यूजीज़ का ख्याल नहीं रख सकते और पाकिस्तान में इलेक्शंस आने वाले हैं तो वहाँ की पार्टीज चाहती है कि सारे वोट जो है वो अपने हिसाब से हों और अफगानी ना रह जाएं कहीं और कहीं ऐसी दिक्कत ना आ जाए, इसलिए अफगानिस्तान वो सारे रिफ्यूजीज़ को वापस भेज रहे हैं। एक नवंबर की डेडलाइन दी थी कि एक नवंबर तक आप खाली कर दो वरना सबको डिपोर्ट कर दिया जाएगा। तो अराउंड 1.8 मिलियन अफगानी जो रिफ्यूजीज़ हैं वो पाकिस्तान में हैं। क्यों हैं? क्योंकि याद रखिए पहले जब आप वर्ल्ड हिस्ट्री के पर्सपेक्टिव से बता रहा हूँ इसलिए मैं इसकी डिटेल में नहीं जा रहा। वर्ल्ड हिस्ट्री के हिसाब से आप देखो तो पहले नाइनटीन नाइन्टीज़ की जब हम बात करें ना, जब यूएसएसआर का विघटन हुआ था, जब यूएसएसआर डिसॉल्व हुआ था, वो इसलिए भी हुआ था कि अफगानिस्तान में हार हुई थी उसकी, वो मुजाहिदीन से लड़ रहे थे, ठीक है। अफगानिस्तान में पहले ब्रिटिश और रशियन लड़े, लेकिन ब्रिटिश कभी इसके ऊपर ठीक से कब्जे नहीं कर पाए, यानी British empire, the great empire died in Afghanistan. फिर यूएसएसआर, उसने लगातार कोशिश की कि अफगानिस्तान के ऊपर कंट्रोल बना के रखे, लेकिन मुजाहिदीन से नहीं जीत सकी। डेथ ऑफ अनदर अंपायर। अभी अमेरिका 2001 से आके बैठी हुई है, अभी तक नहीं जीत सकी, फिर चली गई। USA another empire, death of another empire. इसलिए कहते हैं इस जगह को ग्रेव यार्ड ऑफ अंपायर्स, जहां बड़ी बड़ी अंपायर आके मर जाती हैं। और ये वो जगह है जहां एंजल्स भी डरते हैं जाने से, क्योंकि इतनी खतरनाक जगह है। क्यों? क्योंकि एक तो यहाँ लड़ाइयाँ सालों से लड़ी गई। जब नाइनटीन एटीज़ और नाइन्टीज़ के बीच में जब यहाँ पर यूएसएसआर का, का कंट्रोल था, तो अमेरिका पाकिस्तान की मदद से यहाँ पर क्या फंड करता था? मुजाहिदीन। मुजाहिदीन वो फाइटर होते थे जो यूएसएसआर से लड़ रहे होते थे। उनमें से एक मुजाहिदीन ओसामा बिन लादेन भी था। और उसी टाइम से वहाँ पर तालिबान मूवमेंट को पाकिस्तान ने बनाना स्टार्ट किया, एक एक्सट्रीम सुन्नी इस्लामिक मूवमेंट जो शरिया की बात करती थी, वो खड़ी हुई। तालिबान मूवमेंट बड़ी हुई, तालिबान मूवमेंट और ज़रा स्ट्रांग हुई, तालिबानी काफ़ी फेमस हो गए अफगानिस्तान में। ये यूएसएसआर के जाने की बात कर रहा हूँ, बात की बात कर रहा हूँ, 1991, 92, 93 के आसपास, उस रीजन के आसपास तालिबान स्ट्रांग हुए और 10 साल के अंदर तालिबान ने इसके ऊपर कंट्रोल कर लिया रीजन के ऊपर। पाकिस्तान को तालिबान से फ़ायदा था, पाकिस्तानी आर्मी और आईएसआई का बहुत कंट्रोल था इसके ऊपर, किसके ऊपर? तालिबान के ऊपर। लेकिन अब एक तालिबान का हिस्सा वो भी पनपा जो कह रही थी कि शरिया हम इधर ही नहीं, शरिया बॉर्डर के इधर भी लागू करेंगे, यानी हम पाकिस्तान में भी शरिया लागू करेंगे, पाकिस्तान की आर्मी अमेरिका के लिए काम कर रही है, इससे हम लड़ेंगे, इसको तबाह कर देंगे। तो वो जो पार्ट था तालिबान का, जो ये कह रहा था कि पाकिस्तान में शरिया लागू करेंगे, पाकिस्तान की आर्मी अमेरिका के लिए लड़ रही है, इसको सबक सिखाएंगे, वो ग्रुप का पार्ट नाम है टीटीपी, तहरीक तालिबान पाकिस्तान, जिसको पाकिस्तान कहता है इट इज़ बैड तालिबान। और जो तालिबान अफगानिस्तान में रूल कर रहा था, जो दुनिया भर में अटैक्स कर रहा था, दैट इज़ गुड तालिबान, क्योंकि वो गुड तालिबान इसलिए है क्योंकि पाकिस्तान के लिए वो खतरा नहीं है। तो ये जो बैड तालिबान है ये बार बार हमले कर रहा है, टीटीपी, तहरीक तालिबान पाकिस्तान। आपने सुना होगा अभी रिसेंटली मियांवाली उनका एक जगह है यहाँ सेंट्रल पाकिस्तान में, यहाँ पर मियांवाली में एक जो उनका एयरफोर्स बेस है वहाँ पर भी अटैक हुआ। तो सिक्योरिटी इंप्लीकेशन पाकिस्तान के लिए बहुत ज़्यादा है टीटीपी। और बलूचिस्तान में बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी बीएलए है जो लड़ती रहती है पाकिस्तान के खिलाफ। तो ये नाम याद रखिए, टीटीपी, तहरीक तालिबान पाकिस्तान, बीएलए, बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी, ये लोग लड़ रहे हैं। बलूचिस्तान लिबरेशन आर्मी बलूचिस्तान की इंडिपेंडेंस के लिए, तहरीक तालिबान पाकिस्तान किस लिए? पाकिस्तान में इस्लामिक जिहाद लाने के लिए, पाकिस्तान को पूरी तरह से जो उनकी आर्मी है डिफीट करके एक नया सिस्टम बनाने के लिए। जो तालिबान अफगानिस्तान में कर रहा है, ये तालिबान का एक सेक्शन है जो वही काम पाकिस्तान में करना चाहता है। तो इसलिए पाकिस्तान का एक सिक्योरिटी जो डायलमा है यह बना हुआ है, जिसको वो पूरी हटाने की कोशिश करते हैं, लेकिन ऐसा होने वाला है नहीं, ठीक है। ये बात होगी इस रीजन के बारे में। आई होप आपको समझ आ गया होगा मैं क्या बात कर रहा था, क्यों ये चीज़ें रेलेवेंट है। अब अगला आर्टिकल जो है वो बात करेगा एक बड़ी ही अभी जो एरिया बना हुआ है न्यूज़ में उसके बारे में, पैलेस्टाइन इशू के बारे में। देखिए इस इस मैप को आप बहुत बार बार देख रहे होंगे, ऊपर गोलन हाइट्स है, गोलन हाइट्स के पास में सीरिया है। पहले गोलन हाइट्स किसके पार्ट था? पहले गोलन हाइट्स सीरिया का था, अब इसके ऊपर इसराइल का कब्जा है। यहाँ पर सिनाई पेनिनसुला, इस रीजन में सिनाई पेनिनसुला, सिनाई पेनिनसुला अभी इजिप्ट का है, पहले भी इजिप्ट का था, लेकिन जब वॉर हुई थी तब इसराइल ने इसके ऊपर कब्जा कर लिया था। बाद में इसराइल ने सिनाई पेनिनसुला इजिप्ट को वापस कर दिया जब इनके संबंध नॉर्मलाइज हुए, ठीक है। गोलन हाइट्स ऊपर, सिनाई पेनिनसुला नीचे, समझ गए। अब देखिए इस रीजन में यहाँ है गाजा, यह है वेस्ट बैंक। तो गाजा सिटी के ऊपर अभी इसराइल हमले कर रहा है लगातार, क्योंकि हमास ने यहाँ से इसराइल के ऊपर हमले किए थे। ऊपर लेबनान में हिजबुल्लाह बैठा है, हिजबुल्लाह ने भी कुछ अटैक किए थे इसराइल के ऊपर। तो इन दोनों ग्रुप्स के द्वारा, हमास के द्वारा तो अटैक किया गया, जिसके बदले में गाजा के ऊपर लगातार फायरिंग और शेलिंग इसराइल कर रहा है, जहां गाजा सिटी में बहुत लोगों की जानें गई हैं। यहाँ पर है इजिप्ट, जिसका बॉर्डर लगता है, यहाँ राफा बॉर्डर है, हमने पिछले हफ्ते कवर किया था इसको। ये सब तो था ही था। अब मुद्दा क्या हुआ है, मुद्दा रिसेंटली न्यूज़ में ये है कि कई कंट्रीज अब दबाव आ रहा है बाकी सारी आसपास की कंट्री पे, चाहे जॉर्डन की बात कर लूँ, चाहे आप यूएई की बात कर लो, चाहे आप कतर की बात कर लो, तो उन देशों में एक देश ने, बहरीन ने ऐसा बोला है कि वो अब इसराइल के साथ अपने डिप्लोमेटिक रिलेशंस ख़त्म कर देगा, क्योंकि वो रिसेंटली ही 2020 में शुरू ही हुए थे। कैसे शुरू हुए थे? तो बहरीन और कई ऐसी कंट्रीज़, असल में यूएई, बहरीन, अमेरिका, इसराइल, इन सब की एक मीटिंग हुई थी जहां बहरीन और मोरक्को ने भी और सूडान ने भी कोशिश की थी कि अपने संबंध नॉर्मलाइज करें इसराइल के साथ। तो इसराइल के साथ एक ट्रीटी हुई थी, एक क्या हुआ था, क्या कहते हैं इसको हम, इसको कहते हैं हम क्या चीज़, अब्राहम अकॉर्ड्स। ये डोनाल्ड ट्रंप के अंदर हुआ था अब्राहम अकॉर्ड। इनके अंदर ही हुआ यह था कि यूएई, बहरीन, सूडान और मोरक्को ये अपने संबंध नॉर्मलाइज कर रहे थे इसराइल के साथ कि अब अब एम्बेसी बैठेगी, बात बात होगी। तो ये है यूएई, यहाँ पर छोटी सी कंट्री है बहरीन, ये है सूडान, ये है मोरक्को। लेकिन सूडान ने बाद में हाथ पीछे खींच लिया, उन्हें डर लग गया कि भाई उनकी जनता उनके खिलाफ भड़क ना जाए, तो, तो सूडान बाहर आ गई। इजिप्ट ने बहुत पहले 1979 में ही संबंध नॉर्मलाइज कर लिए थे, जब इनको इनका सिनाई पेनिनसुला वापस कर दिया था इसराइल ने उसी टाइम पे। तो इन देशों ने अपने संबंध नॉर्मलाइज किए। कब कब के अब्राहम अकॉर्ड में कौन कौन था? मोरक्को, सूडान, यूएई और बहरीन। अब जाके बहरीन बोल रहा है कि नहीं भाई, और हम एम्बेसडर को बाहर निकलो, क्योंकि हम नहीं चाहते कि अब इसराइल या तो पहले गाजा में हिंसा खत्म करे उसके बाद ही कुछ बात करेंगे। तो ये जो चीज़ हुई है ये दिखाती है हमें कैसे खतरनाक स्थिति एक डेवलप हो रही है इन दिस होल रीजन। यहाँ पर एक चीज़ समझने वाली है कि जो पांच अरब स्टेट हैं, Egypt, Jordan, UAE, Bahrain, Morocco, इनके अब डिप्लोमेटिक टाइज थे इसराइल के साथ, जिसमें से बहरीन ने एम्बेसडर को निकलने के लिए कह दिया वापस। अब बहरीन कहाँ लोकेटेड है, तो ये लोकेशन बहुत इंपॉर्टेंट है। बहरीन असल में एक छोटी सी कंट्री है, जब आप इसको कर ही रहे हो कवर तो क्यों ना क्यों पूरा रीजन ही हम ढंग से देख लें मिडल ईस्ट वाला। तो देखिए यहाँ पर है बहरीन, ये रहा छोटी सी कंट्री बहरीन, सऊदी अरेबिया के पास। ये रहा कतर जिसकी राजधानी दोहा है। बहरीन की राजधानी क्या है? मनामा। कहाँ है? पर्शियन गल्फ के पास है। तो ये मत समझना कि रेड सी के पास है, पर्शियन गल्फ के पास यहाँ पर है बहरीन। ये है कतर, ये है यूएई और यहाँ है ओमान और इधर है यमन, ठीक है। इस साइड रेड सी है, इस साइड क्या है भाई, इस साइड कौन सा है? पर्शियन गल्फ, ठीक है। तो याद रखो रेड सी और पर्शियन गल्फ के बीच में ही पूरा का पूरा जो अरबिक कंट्रीज़ का बड़ा जत्था है वो आता है। रेड सी से अगर आप पर्शियन गल्फ की तरफ जाओगे तो पहले सऊदी अरब आएगा, फिर बहरीन आएगा। थोड़ा साइड से जाओगे तो पहले सऊदी अरब आएगा, कतर आएगा। और थोड़ा साइड वाला रूट लोगे तो पहले सऊदी अरब आएगा, यूएई आएगा, फिर आपका ऊपर ओमान आएगा। यहाँ छोटी सी ये जो सींग सी दिख रही है, यहाँ ओमान है ऊपर, ये ओमान है, ठीक है। ओमान और ईरान के बीच का हिस्सा है स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज, ये कहते हैं स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज। इसके ऊपर एक बड़ा पोर्ट है बंदर अब्बास, यहाँ पास में हमारा पोर्ट है चाबहार, यहाँ पर पोर्ट है ग्वादर, ठीक है। तो स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज के जस्ट नीचे जो देश स्थित है वो है ओमान। यहाँ पर ये रहा गल्फ ऑफ ओमान भी यहाँ साइड में है, ये रहा पूरा ओमान का रीजन यहाँ पर। ये असल में ओमान का रीजन ऊपर वाला है इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि बहुत रेलेवेंट है जानना आपका। स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज के पास ओमान भी है। ये पूरा रीजन यूएई है, Oman, UAE, Saudi Arabia, Yemen, Kuwait ऊपर, बहरीन, कतर। समझ गए रीजन आप, रेड सी से लेकर पर्शियन गल्फ के बीच में। इससे अगर आप ऊपर की तरफ जाओ तो यहाँ है जॉर्डन, जॉर्डन की सीमा लगती है वेस्ट बैंक से और इसराइल से। ये रहा इसराइल, यहाँ वेस्ट बैंक है, यहाँ गाज़ा है, ऊपर लेबनान है, यहाँ पर सीरिया है। और सीरिया से अगर आप चलो, सीरिया से इराक जाओगे, इराक से ईरान जाओगे, ईरान से अफगानिस्तान, अफगानिस्तान से पाकिस्तान, पाकिस्तान से इंडिया। ये रूट है सीधा ऊपर ऊपर लैंड का। नीचे से अगर आप आओगे तो इसराइल, ये है मेडिटेरेनियन सी। मेडिटेरेनियन सी मान को आपको मान ले, मान के चलो मेडिटेरेनियन सी से आपको इंडिया जाना है। मेडिटेरेनियन सी से या तो आप गाज़ा उतरोगे या इसराइल जाओगे। इसराइल से होते हुए जॉर्डन, जॉर्डन से सऊदी अरब, सऊदी अरब से आप या तो कुवैत जाओ या सीधा पर्शियन गल्फ में जाओ, और यहाँ से ईरान, ईरान होते हुए अफगानिस्तान, पाकिस्तान, इंडिया। ये रूट्स हैं। तो यहाँ जो कंट्रीज़ हैं वो याद करनी बड़ी ज़रूरी है कि ऊपर सीरिया है, इसके बाद इरा-, इराक है, फिर ईरान है, ये आपको याद रहेगा। यहाँ पर क्या है, इससे पहले सीरिया के बाद पहले क्या है, यहाँ लेबनान है। तो Lebanon, Syria, Iraq, Iran, Afghanistan, Pakistan. और अगर आप मेडिटेरेनियन सी में कूदो लेबनान से आगे की तरफ तो आएगा साइप्रस। ये रहा साइप्रस जिसका विवाद है टर्की के साथ। ये टर्की है, ये साइप्रस है, यहाँ पर आपका लेबनान है, लेबनान के बाद इराक, ईरान, अफगानिस्तान, पाकिस्तान। मैं इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि आपसे अक्सर लोकेशन के क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि मेडिटेरेनियन की सी के आसपास कौन कौन सी कंट्री है। यहाँ पर ग्रीस है, ऊपर टर्की है, नीचे आपको यहाँ इजिप्ट दिख रहा होगा। ये रहा आपका कौन सी नदी है, नील नदी, नाइल जिसे हम कहते हैं। और यहाँ पर नीचे इसके सूडान है, सूडान का खार्तुम, खार्तुम यहाँ पर है, जहाँ पर आपकी दो तरह की नील बनती है, ब्लू नील और वाइट नील, जहाँ डिवीजन होता है। नीचे इथोपिया है, इथोपिया के बाद और आगे सोमालिया है। यहाँ पर आपका जिबूटी है, जहाँ सारी आर्मी की बेसिस दुनिया भर की बनी हुई हैं। तो ये सारी चीज़ें जो अलग अलग एरियाज़ हैं, जो लोकेशंस हैं, I hope आपको क्लैरिटी मिल रही होगी। ये रहा यहाँ पर है आपका स्वेज कनाल, ये नहर है जो इन दोनों को जोड़ती है। जो क्राक कनाल है ना, क्राक कनाल की बात जो हो रही थी, स्वेज कनाल की तर्ज पर ही एक ज़मीन का हिस्सा काट के भाई रास्ता बना दो ताकि आसानी से शिप्स आ जा सके। नहीं तो पहले आप यहाँ से मेडिटेरेनियन सी नहीं जा सकते थे एशिया से, रेड सी के थ्रू यहाँ पर रास्ता बंद था। फिर ये कनाल बनाई गई, तब जाके लोग पार करके जाने लग गए मेडिटेरेनियन सी, और यहीं से आप यूरोप की ओर चले जाओगे। तो यहाँ जो लोकेशन है ये समझिए, ये है कौन सी एरिया है, ये है, ये है आपका कौन सा एरिया, स्वेज कनाल। यहाँ पर है gulf of Aqaba. Gulf of Aqaba कहाँ है? यहाँ सिनाई पेनिनसुला और सऊदी अरब के बीच। यही सिनाई पेनिनसुला है जो पहले इसराइल ने कब्जा करके रखा हुआ था, ठीक है। तो यहाँ है गल्फ ऑफ अकाबा, ये है आपका सऊदी अरब। और यमन, यमन में हौती रिबल्स लड़ रहे हैं अभी यमन की गवर्नमेंट के खिलाफ। हौती रिबल्स, हौती रिबल्स को सपोर्ट कर रहा है ईरान। हिजबुल्लाह कहाँ पर है? लेबनान में। हमास कहाँ पर है? तो आपका गाज़ा में। हौती कहाँ पर है? यमन में, ठीक है। और यमन के जस्ट साइड में ओमान है, ऊपर यूएई है, यूएई के साइड में सऊदी अरब है, ऊपर इराक है, ईरान। और ये रीजन आपने कर लिया। अगर आप इधर के आते हो अरेबियन सी में, तो यहाँ पर है गल्फ ऑफ एडम, एडन, जिसके बाद आता है सोमालिया। गल्फ ऑफ एडन इसलिए कहते हैं क्योंकि एडन कहाँ पर है? यमन में एक, एक जगह है एडन, ठीक है। तो Yemen, gulf of Aden, Djibouti, Somalia, Eritrea, Sudan, Egypt, ये रीजन है। इसकी ज्योग्राफी देख लीजिए। रेड सी के आसपास कौन कौन सी कंट्री है, पर्शियन गल्फ के आसपास कौन सी कंट्री है, गल्फ ऑफ ओमान के पास कौन कौन सी कंट्री है, मेडिटेरेनियन सी के पास, ऊपर कैस्पियन सी है, यहाँ पर डेड सी कहाँ है बताइए मुझे। ये इसराइल के पास ये रहा डेड सी, ऊपर है गैलीली सी, यहाँ डेड सी है, ये रहा छोटा सा डेड सी। आई होप आप समझ रहे होंगे। ये एरिया आपको मैप में भी मिल जाएगा, इसको ऐसे रिवाइज करेंगे चीज़ें याद रहेंगी, क्योंकि अभी अभी किसने आ, अपने एम्बेसडर को वापस भेजा तो बहरीन ने। बहरीन के अलावा टर्की भी कुछ ऐसे कदम उठाने वाला है, लेकिन इनके संबंध नॉर्मलाइज टर्की से बहुत पहले से हैं। तो टर्की, बहरीन, ये दो नाम हो गए। विवाद कहाँ कहाँ पे था? लेबनान में, इजिप्ट में, जॉर्डन में, इसराइल में, गाजा में। ये सारी लोकेशन आपको अब पता लग गई होगी आई होप, ठीक है। अगले आर्टिकल पे आते हैं जो हम दोबारा इंडिया के पास हमें लेके आएगा, मालदीव्स में। मालदीव्स के नए प्रेसिडेंट हैं मोहम्मद मुइज़ू। अब मोहम्मद मुइज़ू कह रहे हैं कि इंडिया को हटना चाहिए, इंडिया के जो लोग हैं, इंडिया की जो आर्मी मालदीव्स में, उसको हट जाना चाहिए। पहली बात, मालदीव्स है कहाँ? मालदीव्स बहुत छुट्टियों के लिए फेमस है। ये रहा मालदीव्स, छोटी सी आइलैंड कंट्री, इंडियन ओशन के बहुत करीब, इंडिया के आइलैंड के बहुत करीब, जो इंडिया का कोस्ट है उसके बहुत करीब, तो बहुत ज़्यादा एक स्ट्रेटेजिकली इंपॉर्टेंट लोकेशन है जहाँ पर चाइना अपना पैर बहुत ज़्यादा पसार रहा है। तो ये जो अभी यहाँ के प्रेसिडेंट आए हैं, इनका ये बार बार कहना कि इंडिया के जो मिलिट्री है उसको हट जाना चाहिए, क्या मिलिट्री है पहले इंडिया की मालदीव्स में? तो इंडिया लगातार मालदीव्स को कुछ शिप्स, कुछ हेलीकॉप्टर्स दान में देता रहता है, हेल्प करता रहता है काम करने के लिए। उनमें से एक इंपॉर्टेंट चीज़ थी डॉनियर एयरक्राफ्ट, जो इंडिया ने उनको दिया था सामान वामान ले जाने के लिए आइलैंड से दूसरे आइलैंड पर। तो उसको मेंटेन करने के अराउंड 75 जो इंडिया के मिलिट्री पर्सनल हैं वो वहाँ पर अभी हैं, जो सिखाते हैं चीज़ें करना, कैसे मूवमेंट होती है। अब इनका कहना है उनका समय पूरा हो चुका है, इनको लेके चले जाओ। इससे पहले इनके प्रेसिडेंट थे मोहम्मद सोलिह।
तो जो सोली थे वो थोड़े न्यूट्रल थे, न्यूट्रल क्या, थोड़े प्रो इंडिया थे। असल में पूरी की पूरी कहानी मालदीव्स की अगर आप जानना चाहो ना तो पहले मालदीव्स पे आ जाओ, क्या लोकेशन है। अब मालदीव्स की थोड़ी सी कहानी जान लो। मालदीव्स में असल में एक यमीन और उनके सौतेले भाई अब्दुल गयूम, ये दो नाम बहुत फेमस है। देखिए मोहम्मद गयूम, अब्दुल गयूम नाम है इसका व्यक्ति का। तो गयूम नाम के इस व्यक्ति ने मालदीव्स के प्रेसिडेंट बने 1978 में। 1978 के बाद एक लंबा शासनकाल गयूम का था, जब मालदीव्स पे इनका रूल था। बहुत ग्रो किया गयूम के पीरियड में इस देश ने, अराउंड 30 साल तक इनका इनका इनकी गवर्नमेंट थी गयूम में। तो गयूम के ऊपर बार बार अटैक हुए इनकी आर्मी के द्वारा कि कब्जा कर लें किस तरह मालदीव्स पे, कू अटैम्प्ट हुए। कई बार ये भी देखा जाता है कि शायद चाइना का भी हाथ था इसके पीछे। तो इंडिया ने ऑपरेशन कैक्टस किया था एक, जब इनके ऊपर हमला होने वाला था आर्मी का, इनको बचाने के लिए ऑपरेशन कैक्टस, उसके तहत मालदीव्स के दोबारा इनका शासन स्थापित कर दिया था। तो बहुत समय तक इनका शासन रहा और जब गयूम ने सत्ता छोड़ी तो उसके बाद उनके सौतेले भाई यमीन ने आकर यहाँ पर गवर्नमेंट जीत ली और वो कंट्रोल में आ गए। लेकिन यमीन हमेशा एक प्रो चाइना पर्सन रहे और मालदीव्स को बहुत ज़्यादा चाइना की तरफ ले गए और इंडिया के खिलाफ कैंपेन चलाया। लगभग जो चाइना का दबाव है ये उसके बाद मालदीव्स पे ज़्यादा बहुत ज़्यादा बढ़ गया। चाइना ने बहुत ज़्यादा लोन्स दिए और एक तरह से मालदीव्स भी डेट ट्रैप में फंसता चला गया चाइना के। अगर आपको दिखेगा तो मालदीव्स पे ऑलमोस्ट जीडीपी का भी 40% जो है वो जीडीपी का ऑलमोस्ट 40% के बराबर कर्ज है चाइना का मालदीव्स के ऊपर। इसलिए हुआ क्योंकि यमीन जब प्रेसिडेंट बने तो उन्होंने लगातार चाइना के से लोन लिया और भारत के खिलाफ एक कैंपेन रन किया इंडिया आउट, कि भारत की जो बिजनेस ऑपरेटर्स है वो ये चले जाओ मालदीव से, भारत इन मालदीव्स के ऊपर कब्जा करना चाहता है। ऐसी बातें लगातार की गई इंडिया के खिलाफ और लगातार इंडिया के आसपास की दो ओशन कंट्रीज, श्रीलंका में पहले हम्बनटोटा पोर्ट है, श्रीलंका पे ऑलरेडी चाइना का पहले नेक्सस फैला हुआ है, उसके बाद अब मालदीव्स के ऊपर भी दबाव बनाना स्टार्ट कर दिया। तो जो दो नाम मैंने बताए, गयूम, गयूम के सौतेले भाई यमीन, जब यमीन शासन में आए तो pro China, hard liner approach, anti India approach. Yameen आखिरकार भाई यमीन की हार हुई और प्रेसिडेंट सोली दोबारा जीत के आए थे रिसेंटली। तो सोली की जीत के बाद इंडिया को लगा अब चीज़ें नॉर्मल होंगी और सोली ने कई सारे प्रोजेक्ट कैंसिल भी किए चाइना के। लेकिन अब दोबारा सोली के बाद जो नए वाले प्रेसिडेंट इनके आए हैं मालदीव्स के, मोहम्मद मुइज़ू, ये फिर एक ऐसे व्यक्ति हैं जो प्रो चाइना दिख रहे हैं और लगातार इंडिया को बाहर निकालने की कोशिश कर रहे हैं। ऐसा क्यों कर रहे हैं? क्योंकि सोलिह ने असल में यमीन को ही हराया था और सोलिह ने, सोलिह जब प्रेसिडेंट थे उनके खिलाफ जब लड़ाई हुई इस मोहम्मद मुइज़ू की, तो मोहम्मद मुइज़ू को आउटसाइड सपोर्ट यमीन का था और यमीन के सपोर्ट से ही ये प्राइम मिनिस्टर बने, ये प्रेसिडेंट बने हैं। तो अब्दुल्ला यमीन के सपोर्ट से ही ये प्रेसिडेंट बने हैं मालदीव्स के। इसीलिए अब लगातार खतरा है कि शायद मालदीव्स और एंटी इंडिया ना होता चला जाए। लेकिन मालदीव्स के ऊपर लगातार चाइना ने से इतने ज़्यादा लोन लिए हुए हैं और मालदीव्स में एक इंपॉर्टेंट पोजीशन है माले में, जहां पर चाइना अपनी पकड़ बढ़ा रहा है स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स के तहत, जहां इंडिया पे दबाव बनाया जाए लगातार कि इंडिया मजबूर हो जाए।
चाइना के सामने घुटने टेकने में, क्योंकि इंडिया ने बीआरआई का हिस्सेदारी नहीं ली, इंडिया लगातार चाइना के खिलाफ खड़ा है। तो जो मालदीव्स में हो रहा है ये एक बहुत खतरनाक चीज़ है। ऑलरेडी इंडिया, मालदीव्स और श्रीलंका ये पार्ट है एक trilateral conclave, Colombo security conclave का 2011 में शुरू किया गया था ये, इंडिया, श्रीलंका और मालदीव्स के द्वारा। बाद में इसमें मॉरिशस भी ऐड हो गया। चार देश इसके मेंबर हैं अभी। तो कोलंबो सिक्योरिटी कॉन्क्लेव के मेंबर कौन कौन से हैं? इंडिया, मालदीव, श्रीलंका और मॉरिशस, जिसको लेकर भी बातें चलती हैं कि इंडिया लगातार कोशिश करता है कि मालदीव्स में सुधार हो, और मालदीव्स के लिए एक मेगा प्रोजेक्ट भी इंडिया ने लॉन्च किया था उनके आइलैंड को जोड़ने के लिए 500 मिलियन डॉलर का, ताकि एक ब्रिज बने जिससे इनके सारे जो आइलैंड्स हैं वो आपस में जुड़े। लेकिन चाइना बड़े बड़े एयरपोर्ट सैंक्शन कर देता है, लोन्स की बात कर देता है, जिसके जिसके चक्कर में बाकी कंट्रीज फंस जाती हैं और फिर वो लोन चुका नहीं पाती और वो टोटली फिर डिपेंडेंट हो जाती हैं चाइना के ऊपर। अब देखिए, चाइना एक टॉप इंपोर्टर बन गया मालदीव्स का। चाइना के साथ संबंध लगातार बढ़ रहे थे मालदीव्स के, इसलिए इंडिया को सिक्योर करना अगर ये रीजन, तो ज़रूरी है कि मालदीव्स और श्रीलंका जैसी कंट्रीज जो इंडिया के बहुत करीब है वो चाइना के इस डेट ट्रैप में ना फंसे, वरना इंडिया के लिए बहुत बड़े सिक्योरिटी इंप्लीकेशंस हो सकती है। I hope अब कोलंबो वाला कॉन्क्लेव आप समझ गए, मालदीव्स की कहानी आप समझ गए, गमीन और यमीन का खेल आप समझ गए, और कैसे मालदीव्स की जो इंडिया के आसपास ये जो बना रहे हैं ना स्ट्रिंग ऑफ पर्ल्स, उसमें मालदीव्स एक बहुत इंपॉर्टेंट रोल निभा रहा है। इंडिया को घिरने में बड़ा रोल निभा सकते हैं आइलैंड कंट्रीज, क्योंकि यहाँ पर अगर उनका अगर शिप लग गया तो वो देख सकते हैं इंडिया की नेवी क्या कर रही है, इंडिया के कौन से शिप्स कहाँ जा रहे हैं, इसलिए बहुत रेलेवेंट है इंडिया को सेफगार्ड करना ये रीजन। ये भी टॉपिक आप समझ गए, समझ गए मालदीव्स कहाँ है, मालदीव्स की राजधानी है, क्या पॉलिटिक्स रही, ऑपरेशन कैक्टस में इंडिया ने बचाया, जब कोविड आया तो इंडिया ने वैक्सीन भी दी, पर चाइना की फंडिंग की वजह से यमीन जो वहाँ के प्रेसिडेंट बने और लगातार यमीन ने पुश किया है, अब्दुल्ला यमीन ने इंडिया के खिलाफ एक्शन इन मालदीव्स। याद रखिए अब्दुल्ला यमीन है ना कि मोहम्मद यमीन, अगर मैंने गलती की हो तो सॉरी फॉर that. तो ये चीज़ें आप समझिए इस टॉपिक के बारे में। अगला आर्टिकल बात करता है अंटार्कटिका के बारे में। अंटार्कटिका में पेंगुइन मिलते हैं या पोलर बेयर मिलते हैं? तो अंटार्कटिका में मिलते हैं पेंगुइन्स, पोलर बेयर मिलते हैं आर्कटिक में, ठीक है। अब अंटार्कटिका में एक वेस्ट अंटार्कटिक शेल्फ है, ये बहुत रेलेवेंट है, और यहाँ पर एक थ्वाइट्स ग्लेशियर है, ये नाम याद रखिए थ्वाइट्स ग्लेशियर का। अब मैं थ्वाइट्स ग्लेशियर क्यों कह रहा हूँ? थ्वाइट्स ग्लेशियर का मतलब होता है कि ऐसा ग्लेशियर जिसे डूम्सडे ग्लेशियर भी कहते हैं। डूम्सडे ग्लेशियर मतलब जिस दिन ये ग्लेशियर पिघला दुनिया गई, क्योंकि असल में इतनी बड़ा ग्लेशियर है कि अगर ये पिघल गया तो समुद्र की जो हाइट है वो एक फीट तक बढ़ सकती है, जिसके बाद ऑलमोस्ट आज दुनिया के कई सारे जो आइलैंड वाली कंट्रीज हैं वो सारी डूब जाएंगी। तो अभी जो बात है वो ये है कि अंटार्कटिका में लगातार जो वेस्ट अंटार्कटिका है इसकी आइस शीट मेल्ट कर रही है। नेचर मैगजीन ने एक रिसर्च करके पब्लिकेशन की है कि उन्होंने एमरसन सी का मॉडल यूज़ किया। एमरसन सी कहाँ पर है मुझे पहले बताइए। एमरसन सी यहाँ पर अंटार्कटिका में है। अगर आपसे पूछे एमरसन सी कहाँ है तो अंटार्कटिका में है। इसके ऊपर शोध किया गया, नेचर जर्नल ने एक रिसर्च पब्लिश किया, उसमें बोला गया कि एमरसन सी का मॉडल हमने कंप्यूटर में यूज़ किया तो ये पता लग रहा है कि लगातार जो वेस्ट अंटार्कटिका वो पिघल रहा है और कार्बन इमिशन कितने भी हम कर रहे हैं उसके आसपास पानी गर्म बढ़ रहा है और वो एरिया पिघल रहा है। और अगर ये पिघल गया और ये ख़त्म हो गया तो पूरी दुनिया में तबाही मचने की पूरी संभावना है, क्योंकि स्पेसिफिकली वेस्ट अंटार्कटिका में दुनिया में सर्वाधिक जो ग्लोबल राइज हो रही है, इसकी वजह से जो बर्फ़ पिघल रही है, अगर ये एरिया में इतना इनफ आइस है कि अगर ये आइस पिघल गई दुनिया के जो सी लेवल है बढ़ जाएंगे। और स्पेसिफिकली थ्वाइट्स ग्लेशियर, जिसे डूम्सडे ग्लेशियर कहते हैं, क्योंकि अगर ये कोलैप्स कर गया, ये जो ग्लेशियर आपको दिख रहा है ये अगर कोलैप्स कर गया, ये रीजन जो है, अगर ये ग्लेशियर कोलैप्स कर गया तो दुनिया में समुद्र का लेयर बढ़ जाएगा और समुद्र के आसपास के एरिया डूब जाएंगे। इसलिए ज़रूरी है कि इस एरिया में हम एक तो पहले ग्लोबल वार्मिंग कम करें, प्लस इस एरिया पे स्पेसिफिक रिसर्च करके इसे बचाने की कोशिश करें, वरना दुनिया को बचाना बहुत मुश्किल है। तो जो हमारा वेस्टर्न अंटार्कटिका है वो और ज़्यादा मात्रा में पिघल रहा है। तो अंटार्कटिका में यहाँ पे रोनी आइस शेल्फ है, ये थ्वाइट्स आइस शेल्फ है, नीचे रॉस आइस शेल्फ है। तो ये नाम याद रखिए, रोनी, थ्वाइट्स और रॉस, और ऊपर पाइन आइसलैंड, पाइ, पाइन आइलैंड भी ग्लेशियर यहाँ पर है। अब क्या क्या जो रूल्स हैं, क्या क्या कुछ एग्रीमेंट्स हैं इसको हुए हैं अंटार्कटिका के लिए जो आपको जानना चाहिए। तो अगर मैं आपसे पूछूं थ्वाइट्स ग्लेशियर कहाँ पर है, पाइन आइलैंड ग्लेशियर कहाँ पर है, रोनी आइस शेल्फ कहाँ पर है, वेस्टर्न अंटार्कटिका में कौन कौन से आइस ये है, क्योंकि न्यूज़ में है मैं इसलिए आपको बता रहा हूँ लोकेशन। एटलीस्ट आपको थ्वाइट्स तो पता होना चाहिए, थ्वाइट्स बहुत इंपॉर्टेंट ग्लेशियर है, बाकी सब भूल भी जाओ तो चलेगा, लेकिन थ्वाइट्स एमरजेंसी के साइड में थ्वाइट्स है, ये आपको याद रखना बहुत जरूरी है। थ्वाइट्स ग्लेशियर एमरजेंसी जिसके ऊपर रिसर्च हुआ है। अब आते हैं बात की, पहले अंटार्कटिका पे एक ट्रीटी हुई थी 1959 में, जो 1961 से एप्लीकेबल है, इसके 60 साल 70 साल लगभग हो गए हैं अभी तक। तो क्या कहानी है इस ट्रीटी में? ये ट्रीटी के अंदर ये बात हुई थी कि इस रीजन में कोई मिलिट्री एक्टिविटी नहीं होगी, साइंटिफिक रिसर्च की फ्रीडम रहेगी, केवल आप साइंटिफिक कार्यों के लिए यहाँ रह सकते हैं, यहाँ पर जो वेल्स है उसकी फिशिंग नहीं होगी, कोई भी इश्यू अगर होगा तो उसको international court of justice solve करेगा, कोई इलीगल एक्टिविटी यहाँ पे नहीं होगी, कोई न्यूक्लियर वेस्ट, न्यूक्लियर एक्सप्लोजन या न्यूक्लियर टेस्टिंग इस रीजन में नहीं हो सकती है, पीरियोडिकली मीटिंग होगी इसकी ताकि चीज़ें सॉल्व की जाए। इस तरह की एक आर्कटिक ट्रीटी हुई थी जिसमें 54 कंट्रीज इसका पार्ट थी और इंडिया भी इसका पार्ट थी। खास बात यह जो अंटार्कटिका ट्रीटी हुई थी इसमें, ठीक है, 54 कंट्रीज ने साइन किया था अंटार्कटिका ट्रीटी, जिसका इंडिया भी पार्ट था, तो इसलिए बहुत रेलेवेंट है। क्या क्या डिस्कस हुआ था इसमें कि हम साइंटिफिक चीज प्लान्स का एक्सचेंज करेंगे, फ्रीडम होगी साइंटिफिक रिसर्च की, लेकिन मिलिट्री एक्टिविटीज, वेपन टेस्टिंग नहीं कर सकते, कोई टेरिटोरियल क्लेम या सभी क्लेम्स को होल्ड पर रख दिया गया था, ठीक है। ये बात है किसकी, अंटार्कटिका ट्रीटी की। लेकिन इसके अलावा और भी कई चीज़ें हुई हैं इसमें, कई सारी कंट्री है जो क्लेम करते हैं अंटार्कटिका में ये हमारा इलाका है, जैसे UK, Chile, Argentina, New Zealand, France, Australia और नॉर्वे। अब कोई कंट्री कहीं क्लेम नहीं कर सकती, ये ऐसा माना गया है क्योंकि पीस और साइंस के लिए इसको बचाया जाएगा। साइंस स्तूपा की बात की गई, यहाँ पर हमें मिलते हैं क्या, पेंगुइन, और ऊपर उल्टी साइड है आर्कटिक, वहाँ क्या मिलते हैं, पोलर बियर। इसलिए याद रखिए दोनों एक साथ नहीं मिलते एक जगह। इसी चीज़ को लेकर एक मैड्रिड प्रोटोकॉल भी हुआ है। मैड्रिड प्रोटोकॉल कहता है एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन के लिए इस रीजन में, जहां पर कह रहा है कि कोई माइनिंग नहीं होगी, कोई प्लास्टिक यूज़ नहीं होगा, कोई मरीन पोल्यूशन यहाँ पर नहीं किया जाएगा और किसी भी तरह के एनिमल्स या प्लांट्स को यहाँ नहीं लिया जाए ले जाया जाएगा, क्योंकि फिर वो इन्वेजिव स्पीसीज बन के इस पूरे इलाके को तबाह कर सकते हैं, शांति को।
और स्पेसिफिकली एक international convention for the regulation of whaling की बात की गई थी, जहां पर व्हेल को बचाने के लिए कदम उठाए गए थे। कहा गया था कि यहाँ पर कॉमर्शियल वेलिंग नहीं होगी, मतलब वेल्स का शिकार कॉमर्शियली नहीं किया जाएगा, साइंटिफिक यूजेज के लिए आप कर सकते हो। अब याद रखिए जापान एक ऐसी कंट्री है जिसके ऊपर लगातार आरोप लगता है कि जापान बहुत ज़्यादा वेलिंग में पार्ट लेता है, बहुत सारे वेल्स का शिकार करता है। इसीलिए लगातार ये जो international convention on regulation of whaling है ये कहता है कि अंटार्कटिका में वेलिंग इस तरह से नहीं की जाएगी। फिर जो एक जो आर्कटिक मरीन लाइफ लिविंग रिसोर्सेज है उनको बताने के लिए एक एडिशनल एग्रीमेंट हुआ था कि भाई हमें कोशिश करनी है कि हम सी बर्ड को नहीं मारें, इलीगल फिशिंग ना उस रीजन में। और United Nation convention on the law of seas जो है वो भी यहाँ पर लागू है, अनक्लॉज जिसे हम कहते हैं। हालांकि अनक्लॉज दुनिया भर के सारे ओशन के ऊपर काम करता है कि भाई हमें यहाँ पे फ्री पैसेज होगा, सर्च एंड रेस्क्यू किया जा सकेगा, कोई किसी को रोकेगा नहीं इस रीजन से गुजरने में, लेकिन फिर भी मिलिट्री एक्सपेंडिचर नहीं होना चाहिए, मिलिट्री एक्सपेंशन नहीं होना चाहिए, ये बात की गई थी इस रीजन में। तो ये जो आपके पांच एग्रीमेंट है या छः एग्रीमेंट है, ये सारे के सारे किसको, किससे डील करते हैं, तो आपके अंटार्कटिका से। और ये आपको पता होना चाहिए, अच्छा जब भी आप अंटार्कटिका के ऊपर काम कर रहे हैं तो जो आपकी फोकस है इन ट्रीटीज़ को डिस्कस करना ज़रूर होना चाहिए, जहाँ इंडिया भी इसका एक पार्ट रहता है। तो ये था ये टॉपिक, और इस टॉपिक से रिलेटेड पीडीएफ और जो भी आपको डिटेल चाहिए आप हमारे टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर सकते हैं, only PW ONLYIAS official को, या फिर आप ये स्कैन करेंगे तो भी आप वहाँ पहुँच जाएंगे। और जो क्लासेस अगर आप करना चाहें तो हमारे बैच के लिंक्स आपको मिल जाएंगे कमेंट सेक्शन में या डिस्क्रिप्शन में। तो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। I hope ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो। Keep on watching OnlyIAS. Have a nice day.